नमस्कार साथियों, हिंदी netshala में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपने इस चैनल पर हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं और उसी क्रम में हम हिंदी के अंतर्गत काव्य शास्त्र शीर्षक से संबंधित प्रश्नों को व्याख्या सहित हल कर रहे हैं। यह वर्तमान में उपलब्ध प्रैक्टिस सेट में से सर्वश्रेष्ठ प्रैक्टिस सेट में आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। ऐसा इसलिए है क्योंकि पुराने जितने भी आपके राज्यों में आयोजित पेपर हैं जिनमें काव्यशास्त्र पूछा जाता है, सिलेबस में निर्धारित है, उनके प्रश्नों का ये संचयन है। आपके केवीएस के हों, यूपी के हों, एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर के हों, नेट के हों, सभी प्रश्नों इसमें लिए हुए हैं। सबको नीचे उसके लिखा भी गया है कि कौन सा प्रश्न कौन से पेपर में पूछा है और साथ ही साथ उनकी व्याख्या भी उपलब्ध है। तो आप कह सकते हैं कि ये पूरी तरीके से प्रमाणिक हैं। जो विद्यार्थी या परीक्षार्थी पहली बार चैनल पर जुड़ रहे हैं, इस प्रैक्टिस सेट को देख रहे हैं, तो प्लेलिस्ट बनी हुई है इनकी, आप प्रैक्टिस बुक के रूप में, तो आप वहाँ से इसको बाकी वीडियो देख सकते हैं। तो आइए एक सौ चौंतीसवें नंबर का प्रश्न हम देख लेते हैं। जब अर्थ का ग्रहण अभिधा से ना हो किंतु उससे संबंध हो, तो संबद्ध यानी उससे बंधा हुआ हो, उससे जुड़ा हुआ हो, तो अर्थ ग्रहण कराने वाली शब्द शक्ति को क्या कहेंगे? लक्षणा कहेंगे। जब अर्थ का ग्रहण अभिधा से ना हो किंतु उससे सब संबंध हो तो उसको हम लक्षणा शब्द शक्ति कहेंगे। व्याख्या पूर्व में मैं बता चुकी हूँ तीनों की, तो वापस बार-बार नहीं करेंगे। औचित्य का आधार पर होता है, औचित्य के आधार पर होता है अर्थ निर्णय, सामर्थ्य निर्णय, सन्निधि निर्णय, उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी नहीं होगा, सही अर्थ होगा, सही उत्तर होगा अर्थ निर्णय। औचित्य के आधार पर अर्थ निर्णय होता है। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक क्षेमेंद्र हैं। इनका ग्रंथ औचित्य विचार चर्चा है। इन्होंने औचित्य को रस का प्राण माना है। कौन सी शब्द शक्ति का भेद नहीं है? अभिधा, व्यंजना, लक्षणा, ये तो शब्द शक्तियाँ हैं। करुणा एक भाव है, अतः ये शब्द शक्ति का भाग नहीं है। जो जीआईसी प्रवक्ता में पूछा हुआ था, और अगर ये जीआईसी प्रवक्ता में पूछा हुआ है तो बहुत ही इजी है। इसके बाद आपके यूजीसी नेट और हरियाणा के परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है कि कौन सी कृति आई ए रिचर्ड्स की नहीं है? Principle of literary criticism, of the philosophy of rhetoric, culture and anarchy. तो culture and anarchy Matthew Arnold की है, रिचर्ड्स की नहीं है। इंटरप्रिटेशन इन टीचिंग यह भी रिचर्ड्स की है। कल्चर एंड अनार्की, अनार्की यह मैथ्यू आर्नल्ड की है, तो इनकी नहीं है।
अब यदि आप इन प्रश्नों को सही से इनको सॉल्व करने से पहले पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी। एक छोटी सी बुक मैंने आपको कराई है, वस्तुनिष्ठ इतिहास पूरा प्लेलिस्ट में है, उसके माध्यम से आप काव्य शास्त्र को पढ़ सकते हैं। किस आचार्य ने वर्ण सौंदर्य को सभी अलंकारों से बढ़कर माना है? भामह ने। भामह ने वर्ण सौंदर्य को सभी अलंकारों से बढ़कर माना है। काव्य अलंकार इनका ग्रंथ है। शब्दार्थों सही तो काव्यम किसकी है? हम बार बार इसको करके आए हैं। ये टीजीटी पीजीटी में लगभग हर बार ही पूछी जाती है, तो यह भामह की है। बाकी सबका मैं पूर्व की प्रैक्टिस सेट में करवा चुकी हूँ, तो यहाँ बार बार समय अपना व्यर्थ नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं। कौन से आचार्य ने चतुर्वर्ग की प्राप्ति को काव्य का प्रयोजन माना है? भामह ने माना है। फर्स्ट पेपर जो राजस्थान कॉलेज लेक्चरर का 2014 वाला है, उसमें इसको पूछा हुआ था। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि आप किसी भी राज्य से तैयारी कर रहे हो, ये आपके लिए सभी राज्य की परीक्षाओं के हिसाब से उपयोगी हैं, विशेषतः नेट के लिए। कविता मनुष्य को स्वार्थ संबंधों के संकुचित घेरे से ऊपर उठाती है, शुक्ल का कथन है। हम सभी ने आचार्य शुक्ल का जो निबंध है कविता क्या है अच्छे से पढ़ा है, और, और नहीं पढ़ा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, आप पढ़िएगा। उससे आपके गद्यांश से लेकर और भी कई तरीके के प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही प्रसिद्ध, उपयोगी और विस्तृत ये लेख है। बाकी शुक्ल के अन्य सभी निबंध भी उपलब्ध हैं और आपके सिलेबस के भी सभी निबंध आपको मिल जाएंगे, चाहे आप भारतवर्ष के किसी भी राज्य से असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हो। सभी कुछ प्लेलिस्ट में है, कृपया करके नए विद्यार्थी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। नाट्यशास्त्र से संबंध निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो ये 2015 वाले में भी पूछा हुआ है और एक बार और रिपीट हुआ है, ये कई बार रिपीट हुआ है, कहने का तात्पर्य है। सबसे पहले है अभिनव भारती, फिर है दशरूपक, फिर है नाट्य दर्पण और फिर है भाव प्रकाशन। तो अभिनव भारती ने दसवीं शती के उत्तरार्ध में अभिनव गुप्त ने अभिनव भारती लिखा, ग्यारहवीं शताब्दी में धनंजय ने दशरूपक लिखा, रामचंद्र गुणचंद्र ने बारहवीं शताब्दी में नाट्य दर्पण लिखा और शारदा तनय ने तेरहवीं शताब्दी में भाव प्रकाशन लिखा। और ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, है ना। इस तरीके के प्रश्नों का उत्तर सभी विद्यार्थियों को क्या बहुत सारे लोगों को नहीं आता। तो जब ऐसे कठिन प्रश्न पेपर में हो तो आप लोग घबराएं नहीं। यदि इस तरीके के एक आध प्रश्न आपसे छूट जाते हैं तो भी चिंता की बात नहीं है। हाँ, सरल प्रश्न नहीं छूटने चाहिए। वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य कौन है? विश्वनाथ। विश्वनाथ ने कुंतक के सिद्धांतों का खंडन किया है। इनका ग्रंथ है साहित्य दर्पण। जबकि भामह ने काव्यालंकार, रुद्रट ने काव्यालंकार, सूत्रवृत्ति, और मम्मट ने काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ की रचना की है। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक कौन है? क्रोचे। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक क्रोचे हैं। प्रमुख सिद्धांत है इनका अभिव्यंजनावाद है। और प्लेटो का है प्रत्ययवाद, अरस्तु का है अनुकृति एवं विरेचन और त्रासदी का, और कार्ल मार्क्स का प्रगति और मार्क्सवाद। किस पाश्चात्य आलोचक ने हमारी मूल्यांकन संबंधी धारणाओं का संबंध मानसिक उद्योगों से माना है? आई ए रिचर्ड्स ने हमारी मूल्यांकन संबंधी धारणाओं का संबंध मानसिक उद्योगों से माना है। रिचर्ड्स ने आलोचना के दो मूलाधार सिद्धांत बताए हैं, मूल्य सिद्धांत और संप्रेषण सिद्धांत। अब मैं ये आपको करवा चुकी हूँ व्याख्या, और बाकी मैं आपको ये करवाऊँगी काव्यशास्त्र, उसमें समझाऊँगी। गलत कथन का चयन करना है, राजस्थान का है ये प्रश्न, राजस्थान में पूछा हुआ था। कविता की अनजानी दुनिया का सबसे पहला उपकरण है शब्द। बिंब अमूर्त विषय को साकार करते हैं, मुक्त छंद में भी अर्थ की लय होती है, कविता में शब्दों के पर्याय होते हैं, तो ये गलत है, ठीक है, क्योंकि कोई नियम नहीं है कि पर्याय होंगे ही होंगे, हो सकते हैं एक दो, लेकिन हमेशा के लिए नियम नहीं है। बिंब का अनिवार्य तत्व क्या है? तो बिंब का अनिवार्य तत्व है कल्पना और इंद्रियता। कल्पना और इंद्रियता होनी चाहिए, विवरणात्मक हो या ना हो, सपाट बयानी हो या ना हो, कोई जरूरी नहीं है। कल्पना और इंद्रियता। बिंब शब्द अंग्रेजी के इमेज शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ है मूर्त रूप प्रदान करना। काव्य में बिंब को वह शब्द चित्र माना जाता है जो कल्पना द्वारा इंद्रिय अनुभवों के आधार पर निर्मित होता है, निर्मित होता है। बिंब पदार्थ नहीं बल्कि उसकी प्रतिकृति या प्रतिच्छवि है, सृष्टि नहीं पुनः सृष्टि है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार काव्य बिंब शब्दार्थ के माध्यम से कल्पना द्वारा निर्मित एक ऐसी मानस छवि है जिसके मूल में भाव प्रेरणा होती है। बिंब के मूलतः तीन तत्व हैं, कल्पना, भाव एवं इंद्रियता। औचित्य के आधार पर होता है। औचित्य के आधार पर क्या होता है? सामर्थ्य निर्णय, संनिधि निर्णय, अर्थ निर्णय, सभी। एक सेकंड रुकिएगा। ये दो जगह प्रश्न दिया हुआ है और दोनों जगह इसका उत्तर अलग-अलग दिया है। तो इसका जो उत्तर है वो मैं कमेंट बॉक्स में आपको चेक करके बताऊँगी, क्योंकि अभी दीपावली के चलिए मैं आपसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगी, बस मैं इतना ही कहूँगी कि कमेंट बॉक्स में मैं इसका सही उत्तर पिन कर दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। साधारणीकरण के विषय में कौन से कथन सही हैं? साधारणीकरण रसास्वाद के बाद की प्रक्रिया है। साधारणीकरण आलंबनत्व धर्म का होता है, ये सही है। साधारणीकरण के लिए भोजकत्व व्यापार अनिवार्य है। साधारणीकरण के बिना भी रसानुभूति संभव है। साधारणीकरण के बिना तो रसानुभूति हो ही नहीं सकती, तो ए और डी गलत हैं, बी और सी सही है। और ये शुक्ल का कथन है कि साधारणीकरण आलम्बनत्व धर्म का होता है और नायक के अनुसार साधारणीकरण के लिए भोजकत्व व्यापार अनिवार्य है। तददोषो शब्दार्थो सगुणावनलंकृति पुनः क्वापि, यह काव्य लक्षण किस आचार्य का है? तो ये मम्मट का है। मैंने आपको पहले ही बताया था, ये क्वापी वाला जब आए ना, तद दोषो शब्दार्थ औ औ की मात्रा है या क्वापी, तो इसको मम्मट से लगा लीजिएगा अगर आपको याद नहीं होते तो ट्रिक के माध्यम से। क्वापी मम्मट, क्वापी मम्मट प्रकाश, काव्य प्रकाश इनका ग्रंथ है, ठीक है। और इन सब के आप अलग अलग देख चुके हैं हम पूर्व में, तो उसको वापस से नहीं बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा उतनी अच्छी तबीयत नहीं है मेरी, लेकिन फिर भी दीपावली की वजह से मैं काफ़ी समय से वीडियो नहीं बना पा रही थी, तो उससे क्या है कि आप लोगों ने भी दीपावली की वजह से पढ़ाई बंद कर दी, कुछ इस तरीके का संयोग रहा कि थोड़ा स्वास्थ्य भी सही नहीं रहा और दीपावली के और उसके बाद से ही काफ़ी सारा काम फैल जाता, तो वीडियोस मैं बना नहीं पा रही थी। और आज भी लगभग बहुत अच्छी यह कक्षा नहीं हो पा रही, लेकिन ऐसे ही करते करते बहुत दिन हो गए, इसलिए सोचा कि एक छोटा सा वीडियो आना चाहिए और इसे नियमित करने का जो है पूरा प्रयास हम करेंगे। रस विवेचन में चित्र तुरंग न्याय की कल्पना इनमें से किस आचार्य ने की है? शंकुक ने की है। और देखिए ये मैं पूर्व के जो इसी काव्यशास्त्र के इसी प्रैक्टिस बुक के जो पूर्व के हैं ना, उनमें मैं करवा चुकी हूँ, तो बार-बार नहीं करवाऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा बोलने की सामर्थ्य भी नहीं है और जो चीज़ पढ़ चुके हैं तो आपको तो सारे ही करने। इसके जस्ट बाद हम अपने भाषा वाले प्रैक्टिस सेट्स को करेंगे, ठीक है। इसके अलावा हिंदी साहित्य के प्रैक्टिस सेट अगर आप करना चाहते हैं इसी तरीके से, व्याख्यात्मक तरीके से, तो इसी चैनल का जो हमारा दूसरा भाग है हिंदी बुकशाला चैनल, जहां हम नाटक, निबंध, उपन्यास वगैरह पढ़ते हैं, तो उस चैनल पर आपको मिल जाएंगे। यानी दोनों चैनल आपको देखने पड़ेंगे। काफ़ी मोटी बुक है ये और इसका परिचय मैंने आपको भी पूर्व के वीडियो में भी दिया है, तो एक चैनल पे तो पूरी कराना संभव है नहीं, तो दोनों चैनल्स पे मैं इसे आपके लिए करवा रही हूँ, ठीक है।
चित्र तुरंग न्याय की शंकुक ने इसको माना है। और किस आचार्य ने काव्य गुणों की संख्या दस मानी है? तो भरत मुनि ने काव्य गुणों की संख्या दस मानी है। बावन ने बीस प्रकार के गुणों की कल्पना की है, ठीक है। भारतीय नाट्य शास्त्र की दृष्टि से नाटक का मुख्य उद्देश्य क्या है? व्यक्तित्व का परिशोधन, चरित्र चित्रण, दृश्यों का प्रस्तुतिकरण, रसास्वादन, ये सब थोड़े बहुत हो सकते हैं, है ना। लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है? रसास्वादन। जब आप कोई भी दृश्य विधा देखें तो उसमें आपको रस की प्राप्ति होनी चाहिए, आनंद की प्राप्ति होनी चाहिए। काव्य शास्त्रीय ग्रंथ रस काव्य मीमांसा के लेखक कौन है? तो राजशेखर हैं। इसके कार्य त्रिप्रतिभा और भाव्य त्रिप्रतिभा, इन्होंने दो उसके भेद किए हैं। लाइए काव्य मीमांसा को देख लेते हैं। भरत मुनि द्वारा लिखित रच, रचना का नाट्यशास्त्र है। नाट्यशास्त्र को भरत मुनि ने पंचम वेद भी कहा है। छत्तीस अध्याय हैं और पाँच हजार श्लोक हैं नाट्यशास्त्र में। भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में दस गुण, दस दोष, चार अलंकार बताए गए। विश्वनाथ द्वारा रचित साहित्य दर्पण भी महत्वपूर्ण काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है। तो ये बाकी के लेखकों के ग्रंथों का परिचय दिया है इन्होंने। कवि कंठाभरण के रचयिता कौन है? क्षेमेंद्र। क्षेमेंद्र औचित्य है ना, तो औचित्य वाले कौन है? क्षेमेंद्र जी हैं। इसके अलावा दंडी का कौन सा है? काव्यादर्श है, जो बार बार पूछा जाता है। और धनंजय का कौन सा है? दशरूपक ग्रंथ। अब केशव मिश्र का मुझे याद नहीं है और यहाँ पर भी दिया हुआ नहीं है। धनंजय का और दंडी का तो फिर भी याद है। अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत में कौन सी एक बात नहीं है? कविता जगत की अनुकृति है, अनुकरण की प्रक्रिया आनंददायक है, अनुकरण से हमें शिक्षा मिलती है। तो ये तो अभी हमने पढ़ा कि अनुकरण, त्रासदी, विरेचन, ये सब अरस्तु के जो है सिद्धांत हैं। काव्य प्रकृति का अनुकरण नहीं है, ये गलत है, ठीक है, क्योंकि प्रकृति का अनुकरण मानते हैं। और ये पिछला जो उत्तर प्रदेश का असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती वाला पेपर हुआ है उसमें पूछा हुआ है। प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये प्रश्न गलत था। आई ए रिचर्ड्स हैं इसके। इस किसकी मान्यता है कि औदात्य अभिव्यक्ति की उच्चता और उत्कृष्टता का नाम है? लोंजाइंस की मान्यता है औदात्य की। और इसी के साथ इस वीडियो को यहाँ पर एक और प्रश्न करते हैं।
अलंकारवादी आचार्य कौन से नहीं है? तो आनंदवर्धन नहीं है। बाकी इन दो व्याख्या, इन दो प्रश्नों की व्याख्या अगली वीडियो में करूंगी। और एक छोटा सा मेरा ये प्रयास था, हालांकि मैं खुद ही इस चीज़ को एक्सेप्ट करती हूँ कि उतनी एनर्जी के साथ आज आपकी क्लास नहीं हो पाई जितना हम पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, हमें पढ़ना तो पड़ेगा ही और कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी, स्वास्थ्य वास्थ्य चलता रहेगा। तो आप लोग पूर्व के वीडियो देखिए, साथ ही साथ इस चैनल का दूसरा भाग हिंदी बुकशाला में आपके निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानियाँ जो कुछ भी सिलेबस में लगा हुआ है सब कुछ उपलब्ध है, जरूर चेक करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी। धन्यवाद, नमस्कार।